तो जिनकी रोने की आदत होती है ना, जो पूरे टाइम रोते रहेंगे, मेरे से ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा, उनसे एग्जाम कभी नहीं निकल सकता। रीज़न क्या है, जब आप यूपीएससी की तैयारी शुरू करते हैं आप बहुत एक्साइटेड रहते हैं। वो एक्साइटमेंट में you buy lot of books, you collect lot of notes, website भी देख ली, ये चार चीज़ें और देख ली, क्लासमेट्स ने कुछ और बताया, सीनियर्स ने कुछ और बताया, टीचर्स ने कुछ और बताया, और हम सब कंसोलिडेट करके बैठ गए। अब जब हम तैयारी शुरू करते हैं बहुत एक्साइटमेंट रहती है, पर वो जो रन रेट रहता है, जो हमारा एक्सपेक्टेड है कि मैं पाँच दिन में दस दिन में ये X Y Z book complete कर लूँगा, वो हो जाता है बीस दिन, पच्चीस दिन, तीस दिन, and then we start losing confidence कि यार ये तो यही नहीं हो रहा, आगे कैसे बढ़ेंगे। तो ऐसे जो रोने वाला एटीट्यूड है कि अब तो ये हो नहीं रहा है, और वो हम प्रॉब्लम पे फोकस करने लग जाते हैं instead of finding a solution कि हम इस चीज़ को शॉर्ट कैसे कर सकें, इस चीज़ को सब्जेक्ट से सिलेबस ओरिएंटेड हम कैसे पढ़ सकें। तो ये सबसे ज़्यादा मुसीबत आती है जो यूपीएससी के स्टूडेंट्स तैयारी करते हैं। इसको ओवरकम करने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है सोर्सेज आप लिमिटेड रखें, और वो लिमिटेड सोर्सेज को सिलेबस और पीवाईक्यू से कनेक्ट करते करते धीरे धीरे आगे बढ़ें। क्योंकि हिस्ट्री जो विपिन चंद्रा में लिखी है, स्पेक्ट्रम में लिखी है, या कोई और बुक में लिखी है, या economics किसी एक्स वाई जेड बुक में लिखी है, ऑलमोस्ट सब सिमिलर कंटेंट है। तो इसलिए आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि जब भी हम तैयारी करें सिलेबस से स्टिक रहें। सो एवरी संडे अगर आप सिलेबस और पीवाईक्यू के साथ चलेंगे तो आपका बार बार रिवीजन होता रहेगा कि हम सही रास्ते पे हैं या नहीं।